हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके परिवार Study technique में। दोस्तों, जैसा कि हमने आपसे कहा था कि हम लोग घन घनाभ की जो सीरीज पढ़े थे क्वेश्चन का, उसको करने के बाद एक जो है बहुविकल्पी प्रश्न का क्वेश्चन आएगा। तो चलिए उसको हम लोग पढ़ लेते हैं और समझ लेते हैं कि उसमें क्या-क्या है और पूरा पूरा क्वेश्चन को हम करने की कोशिश करते हैं। इससे क्या होगा कि हमारा क्या सभी क्वेश्चन के जो फार्मूले होंगे रिवीजन हो जाएंगे और सभी क्वेश्चन को आसानी से अगर आप कर लेंगे तो आपका एक नंबर का क्वेश्चन अगर जो आएगा, एक नंबर का अति लघु उत्तरीय में आता है, एक नंबर बहुविकल्पी आता है। ये आसान आसान क्वेश्चन आपको यहीं से मिल जाएंगे, इसको अगर आप ठीक से पढ़ लेंगे। तो चलिए हम इसको एक एक करके पढ़ लेते हैं। पहला हमारा है, एक घनाभ की कोरें छः सेंटीमीटर, तीन सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर, तो घनाभ का पृष्ठ क्या होगा। अब घनाभ का पृष्ठ हम लोग घनाभ का के पढ़े थे, घनाभ के बारे में पढ़े थे। घनाभ का आयतन क्या होता है, एल बी एच, लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई हमारा घनाभ का आयतन होता है। घनाभ का आयतन बराबर क्या होता है, एल बी एच। और घनाभ का हमारा पृष्ठ, पृष्ठ हमारा होता है two into L B plus B H plus H L होता है। ठीक, ये हमारा होता है घनाभ का पृष्ठ। अब इस हिसाब से अगर निकालेंगे तो देखिए हमारा क्या है, एल का मान कितना है, एल हो जाएगा, ये बी हो जाएगा, ये एच हो जाएगा। निकालिए टू एल बी हो जाएगा, एल बी तो हमारा हो जाएगा छः गुणे तीन प्लस बी एच, तो तीन गुणे दो प्लस एच एल दो गुणे छः, हमारा हो जाएगा छः तिया। अब देखिए दो यहाँ हो जाएगा, बराबर हो जाएगा दो, ब्रैकेट में छः तिया अट्ठारह प्लस तीन दूना छः प्लस छः दूना बारह। अब देखिए जोड़ेंगे अट्ठारह बारह तीस और तीस छः छत्तीस, और हमारा आ जाएगा दो गुणे छत्तीस बराबर हमारा क्या हो जाएगा, सॉरी यहाँ दोस्तों छत्तीस आएगा, बहत्तर से वर्ग सेंटीमीटर। तो हमारा पहले का आंसर क्या हो जाएगा, बहत्तर। अब देखिए चारों ऑप्शन में इसमें किसमें, इसमें, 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 इसमें किसमें बहत्तर दिया है, बहत्तर हमको दिया है सा में, तो हमारा इसका आयतन क्या आ जाएगा, सॉरी इसका पृष्ठ कितना हो जाएगा, बहत्तर वर्ग सेंटीमीटर हो जाएगा। अब देखिए दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। एक घन का आयतन सत्ताईस घन सेंटीमीटर है तो घन की कोर क्या होगी। अब देखिए एक घन का आयतन, आयतन घन का क्या होता है, घन का आयतन हमारा होता है एक घाते तीन। और घन का संपूर्ण पृष्ठ होता है हमारा सिक्स ए स्क्वायर। घन का विकर्ण होता है ए अंडर रूट तीन। इतना तो हम आपको बता दिए। और कुछ हम बताए थे, घन में कोर कितने होते हैं, बारह, फलक कितने होते हैं, छः। ये सब हम आपको बहुत अच्छी तरह से बताए हैं। अगर वीडियो को आप नहीं देखा हो तो उसको ज़रूर देखिए। अब देखिए हमको क्या दिया है, घन का आयतन दिया है। तो अब इसको हम क्वेश्चन को समझ लेते हैं। तो हमको घन का आयतन दिया है ए क्यूब बराबर हमको दिया है सत्ताईस, ठीक। ए क्यूब बराबर हमारा कितना घन का आयतन दिया है, घन का आयतन ए क्यूब होता है बराबर सत्ताईस दिया है। तो ए का क्यूब बराबर देखिए आपका तीन की घात तीन हो जाएगा, ठीक। अब देखिए ए की घात क्यूब बराबर तीन की घात तीन, तो ए बराबर हमारा आ जाएगा यहाँ पर तीन, ठीक। घात से घात अगर हम काट देंगे तो ए बराबर कितना आ जाएगा हमारा तीन। तो भुजा का मान कितना आ जाएगा तीन। अब देखिए किस ऑप्शन में, ऑप्शन ए आ देख लीजिए, बा स द, किसमें तीन आया है, हमारा ऑप्शन आ में तीन सेंटीमीटर आया है, तो हमारा ये आंसर हो जाएगा। आइए हम देख लेते हैं आगे क्वेश्चन नंबर थर्ड क्यों। क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या है, ए घन की भुजा छः सेंटीमीटर है, घन का पृष्ठ होगा, ठीक है। क्या है, घन की भुजा आपकी छः सेंटीमीटर है, घन का पृष्ठ क्या होगा। अब देखिए घन का पृष्ठ, घन का पृष्ठ हमारा सूत्र क्या होता है, सिक्स ए स्क्वायर अभी हमने बताया है। अब देखिए छः और ए स्क्वायर छः का वर्ग हो जाएगा। अब तो हमारा क्या हो जाएगा, छः गुणे छः छत्तीस, छः छः का छत्तीस, और छत्तीस में हमारा गुणा करेंगे छः से तो हमारा आ जाएगा दो सौ सोलह। अब देखिए कहीं दो सौ सोलह आपको इस यहाँ पर दिख रहा है ऑप्शन में, ऑप्शन में दो सौ सोलह दिख रहा होगा सा वाला, तो ये हमारा इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर सा, ठीक। आगे हम देख लेते हैं चौथा नंबर क्वेश्चन। चौथा नंबर क्वेश्चन हमारा क्या है, एक घन का विकर्ण चार अंडर रूट तीन सेंटीमीटर है तो आयतन होगा। अब विकर्ण हमारा क्या होता है, ए अंडर रूट तीन बराबर कितना दिया है, चार अंडर रूट तीन ये दिया है। ये देखिए under root under under root तीन कट गया तो हमारा ए का मान कितना आ गया, देखिए ए का मान आपका आ गया चार सेंटीमीटर। तो अगर देखेंगे यहाँ पर इस वाले क्वेश्चन में तो एक मान हमारा आ गया चार। अब देखिए ए का क्यूब बराबर होता है हमारा आयतन, ए का क्यूब बराबर हमारा हो जाएगा चार का क्यूब। अब चार का क्यूब का मतलब चार का चार बार गुणा तीन बार गुणा, तो चार गुणे चार गुणे चार, चार चौक सोलह चौका चौंसठ, चौंसठ घन सेंटीमीटर हमारा आ जाएगा। देखिए ये सी में हमारा आंसर है। आगे हम पांचवा क्वेश्चन है, पांचवा क्वेश्चन को कर लेते हैं, ठीक। अब देखिए पांचवा क्वेश्चन हमारा क्या है, एक घनाभ की लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः दस आठ और पाँच सेंटीमीटर है तो उसका पृष्ठ होगा। अब इस क्वेश्चन को पहले आप लगाइए, इस क्वेश्चन को लगा करके ऑप्शन देखिए कौन सा ऑप्शन सही है, इसके बाद इस वीडियो को देखिए। अभी वीडियो को रोकिए, पहले आप उसको लगाइए, जब आप, आप लोग लगा लेंगे फिर इसके बाद वीडियो देखिए।
तो मुझे उम्मीद है आप लोगों ने लगा लिया होगा, ठीक। अब देखिए हम इसको कर लेते हैं। तो हमका, हमको क्या निकालना, उसका पृष्ठ निकालना है। इसके पहले हम बताए थे two L B plus H L plus हमारा क्या होता है, two L B plus B H plus H L, ये हमारा फार्मूला होता है। अब अगर उस हिसाब से निकालेंगे तो देखिए उस हिसाब से अगर हम निकाल लेंगे तो हमारा एल का मान कितना है दस, बी का मान आठ और एच का मान पाँच, तो हमारा हो जाएगा टू एल बी, तो हमारा दस गुणे आठ हो जाएगा, प्लस बी एच तो हमारा आठ गुणे पाँच हो जाएगा, प्लस एच एल हमारा हो जाएगा, हमारा एच का मान कितना है पाँच और गुणे दस, ये हम इसको हल कर लेंगे तो दस अठे अस्सी हो गया, आठ पंचे चालीस हो गया, धन पंचम पाँच पचास हो गया, पचास चालीस नब्बे, नब्बे आठ एक सौ सत्तर। अब एक सौ सत्तर हमारा आ गया ये। अब देखिए एक सौ सत्तर आ गया। अब एक सौ सत्तर कुछ लोग क्या करेंगे, कुछ लोग अब देखिए, हाँ ये क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग है। हमारा क्वेश्चन अभी आया था दो गुणे एक सौ सत्तर। अब कुछ लोग जिनको आता रहेगा थोड़ा कन्फ्यूजन रहेंगे जिनका, वो लोग एक सौ सत्तर को यहाँ देखेंगे, मारेंगे तो क्लिक करके चले आएंगे। अब आपका क्या हो जाएगा, ये गलत क्वेश्चन, क्वेश्चन गलत नंबर कटा। अब देखिए इसमें ये ऑप्शन नहीं मिला, ये ऑप्शन देखिए दो गुणे सत्तर मतलब तीन सौ चालीस। अब देखिए ना तीन सौ चालीस यहाँ पर भी नहीं है, यहाँ पर भी नहीं है, यहाँ पर भी नहीं है। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं है, ये सही आंसर हो जाएगा। ठीक, अब आगे देख लेते हैं। एक घनाकार संदूक की कोर दो सेंटीमीटर है, दो एक सेंटीमीटर है, उसका पृष्ठ क्या होगा, अभी बताए थे घनाकार दिया है, घन का हमारा पृष्ठ क्या होता है सिक्स ए स्क्वायर होता है, तो हमारा क्या हो जाएगा सिक्स ए स्क्वायर के हिसाब से हमारा इस निकालेंगे इसको तो हमारा हो जाएगा छः और दो ए का वर्ग, ठीक, ये हो जाएगा। तो हमारा छः यहाँ हो जाएगा गुणे बराबर छः ए और दो का वर्ग कितना हो जाएगा चार गुणे एक वर्ग, तो छः चौके चौबीस ए स्क्वायर। अब चौबीस ए स्क्वायर देखिए कहीं ऑप्शन में दिया है, पहला ऑप्शन दिया है आपका आठ ए स्क्वायर, बारह स्क्वायर, चौबीस ए स्क्वायर, छः स्क्वायर, तो हमारा ये चौबीस ए स्क्वायर यहाँ पर सामने है, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक, सातवां क्वेश्चन हम देख लेते हैं। सातवां क्वेश्चन है, एक कमरे के फर्श का क्षेत्रफल अड़तालीस वर्ग मीटर है, यदि उसकी ऊंचाई पाँच मीटर हो तो कमरे का आयतन ज्ञात कीजिए। अभी तो बताए थे आप लोगों को कि किसी भी चीज़ का हमारा आयतन निकालना हो तो आधार का क्षेत्रफल गुणे ऊंचाई होता है।
आधार का क्षेत्रफल आपको दिया है, ऊंचाई आपको दिया है, तो क्या करेंगे, अड़तालीस में पाँच से गुणा कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है, इसको आप लोग पहले लगाइए। ठीक, अड़तालीस में पाँच से जब गुणा कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो अब देखिए पाँच अट्ठे चालीस हो जाएगा, चार पंचे बीस, चार चौबीस, हमारा दो सौ चालीस कहीं देखिए किसी ऑप्शन में दिया है, ऑप्शन नंबर सी में दिया है, तो क्वेश्चन हमारा हो जाएगा। अब देखिए आगे हम देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आठ को। क्वेश्चन नंबर आठ हमारा क्या है, एक घन का आयतन 125 घन सेंटीमीटर है, घन का विकर्ण होगा। इसको तो पहले आप लोग लगाइए क्वेश्चन को, ठीक है, इस क्वेश्चन को लगाइए पहले, अब क्वेश्चन को लगाइए फिर इसका विकर्ण निकालिए पहले, ठीक। तो इसको आप लोगों ने लगा लिया होगा और आंसर भी आ गया होगा। रोक कर वीडियो को क्या करना है, पॉज करके लगाना है दोस्तों, ठीक है। तो अब देखिए क्या है, हमारा आयतन दिया है, आयतन हमको पता है एक घाते तीन बराबर हमारा एक सौ पच्चीस दिया है, आयतन नहीं होता ना घन का, अब घन का आयतन एक सौ पच्चीस दिया है तो एक घाते तीन बराबर हमारा कितना होता है, पाँच घाते तीन। तो अब उस हिसाब से देखेंगे ए बराबर हमारा कितना आ जाएगा, पाँच, ठीक है, ए बराबर पाँच आ जाएगा, मतलब भुजा का मान पाँच आ जाएगा। अब विकर्ण को हमको पता है, विकर्ण बहुत से लोग जानते हैं, विकर्ण क्या होता है आपका घन का, ए अंडर रूट तीन, तो हमारा हो जाएगा पाँच, पहले से पता था ए का मान है अंडर रूट तीन, अब पाँच अंडर रूट तीन कहीं देखिए दिया है, तो खोजिए देखिए पहले में दिया है ए में, बी में, सी में, यहाँ दिया है डी में, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक। आगे देख लेते हैं नाइन्थ नंबर क्वेश्चन को। नाइन्थ नंबर क्वेश्चन हमारा है, एक घन का विकर्ण दो प्लस अंडर रूट तीन वर्ग सेंटीमीटर है, उसका पृष्ठ होगा। अब देखिए विकर्ण दिया है घन का और उसका पृष्ठ निकालना है, तो इस क्वेश्चन को क्या करेंगे, तो हमको ए अंडर रूट तीन बराबर हमको दिया है दो अंडर रूट तीन, अंडर रूट तीन से तीन हम काट देंगे। अगर देखिए ए अंडर रूट तीन बराबर दो अंडर रूट तीन हमको दिया, ये इससे कट जाएगा, तो ए का मान हमारा दो आ जाएगा, ठीक। ए का मान दो आ जाएगा, पृष्ठ क्या हो जाएगा सिक्स ए स्क्वायर, ठीक। अब तो हमारा क्या हो जाएगा, देखिए ए का मान दो है तो हमारा हो जाएगा छः गुणे दो का वर्ग बराबर छः गुणे चार बराबर हमारा चौबीस वर्ग सेंटीमीटर इसका आ जाएगा पृष्ठ, ठीक। आइए हम आगे देख लेते हैं दस नंबर क्वेश्चन को, ठीक। दसवां नंबर क्वेश्चन हमारा क्या है, एक घन का पृष्ठ चौबीस वर्ग सेंटीमीटर है, घन का विकर्ण होगा। अब देखिए घन का पृष्ठ दिया है, पृष्ठ मतलब क्या होता है सिक्स ए स्क्वायर बराबर कितना दिया है आपका चौबीस, ठीक। छः से काट देंगे, छः चौके चौबीस, ए स्क्वायर बराबर हमारा कितना आ गया चार। अब ए बराबर जब वर्गमूल लेंगे तो ए बराबर हमारा आ जाएगा दो, ए बराबर दो आ गया तो ए अंडर रूट दो हमारा होता है विकर्ण, तो ए का मान दो है तो इसी में अंडर रूट दो से गुणा, अंडर रूट से गुणा कर देंगे, क्या ए अंडर रूट तीन, ए अंडर रूट तीन हमारा होता है विकर्ण, तो इसे दो में अंडर रूट तीन से गुणा कर देंगे तो दो अंडर रूट तीन कहीं देखिए दिख रहा है, यहाँ देखिए दिख रहा है, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक। अब देखिए आगे हम देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह को। क्वेश्चन नंबर ग्यारह हमारा क्या है कि एक लम एक घन का पृष्ठ चौबीस वर्ग सेंटीमीटर है, घन का आयतन होगा। एकदम देखिए इसी की तरह क्वेश्चन है, इसी तरह क्वेश्चन है ना। अभी हम निकाले थे भुजा ए का मान कितना था हमारा, दो आया था। अब ए का मान इस हिसाब से अगर दो आया था तो ए की घाते तीन मतलब दो की घाते तीन हमको निकालना है, तो दो की घाते तीन मतलब दो का तीन बार गुणा करेंगे कितना आएगा, तो आठ ही आएगा ना। दो गुणे दो गुणे दो बराबर आठ। ये देखिए ये दो नौ क्वेश्चन, नौवां क्वेश्चन, दसवां दसवां ग्यारहवां क्वेश्चन दोनों सेम है। अब देखिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन आपका आपको इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये क्वेश्चन एग्जाम में आएगा तो फंसा देगा लोगों को, काफ़ी लोग फंस जाएंगे। क्या है, विकर्ण निकालना है। एक आयताकार डिब्बों एक आयताकार डिब्बे के तीनों कोरों क्रमशः छः सेंटीमीटर, नौ तीन सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर हैं, वो तो उनमें से अधिक से अधिक लंबी रखी जाने वाली छड़ की लंबाई होगी। तो हमको क्या निकालना है इसमें, विकर्ण निकालना है। विकर्ण का सूत्र हमको पता है, होता है L square plus B square और प्लस एच स्क्वायर होता है, ठीक है। एल का मान हमको दिया छः। अब देखिए हल कर लेते हैं इसको, तो हमारा होता है अंडर रूट एल का मान हमको दिया छः, छः का वर्ग छत्तीस प्लस दो का तीन का वर्ग नौ प्लस दो का वर्ग चार, ठीक है। अब देखो नौ चार तेरह, तेरह में छत्तीस जोड़ देंगे तो हमारा आ जाएगा उनचास। अब हमारा ऐसे निकालेंगे वर्गमूल आ जाएगा सात सेंटीमीटर। अब देखिए सात सेंटीमीटर हमको कहाँ दिया है, आ वाले में छत्तीस है, बा वाले में सात है, सा वाले में ग्यारह है, तो हमारा बा वाला आंसर सही हो जाएगा। इसके बाद हम देख लेते हैं थर्टी नंबर क्वेश्चन को। तीसरा नंबर तेरह नंबर क्वेश्चन हमारा क्या है, एक लंबवृत्तीय बेलन के आधार का क्षेत्रफल नौ पाई सेंटीमीटर है तो उसके आधार का व्यास होगा, ठीक है। लंबवृत्तीय बेलन के आधार का क्षेत्रफल, अब बताए थे लंबवृत्तीय बेलन में आपको बताए थे ये हमारा आधार होता है, ये हमारा क्या होता है आधार, ठीक दोस्तों। ये देखिए ये आधार होता है आपका, तो इसका क्षेत्रफल, ये आधार किस प्रकार का होता है, ये आधार हमारा होता है वृत्त के टाइप का, तो वृत्त आधार का क्षेत्रफल हमारा पाई आर स्क्वायर हमारा होता है, ठीक। अब हमको पाई आर स्क्वायर का मान कितना दिया है, नौ पाई, नौ पाई, पाई से पाई देखिए कट जाएगा, आर बराबर हमारा हमारा वर्गमूल लेंगे तो तीन आ जाएगा। अब आर का मान हमको तीन आ गया तो क्या निकालना है, आधार का व्यास। तो आर का हमारा होता है त्रिज्या, आर बराबर तीन है तो तीन का दुगुना हमारा व्यास हो जाएगा, तो हमारा छः सेंटीमीटर व्यास हो जाएगा, ठीक, ये हमारा आंसर हो जाएगा।
अब देखिए आगे देख लेते हैं चौदह नंबर क्वेश्चन को। चौदह नंबर क्वेश्चन हमारा है, एक लंबवृत्तीय बेलन की ऊंचाई छः सेंटीमीटर, त्रिज्या तीन सेंटीमीटर है तो बेलन का आयतन होगा। ठीक है, अब आयतन निकालना, आयतन का सूत्र तो पता होगा आप लोगों को, एक बटा sorry pi R square H. अब देखिए पाई आर स्क्वायर, अब देखिए पाई का मान हम इस रखें या ना रखें, देखिए कोई संख्या सात से कटने वाली है, नहीं कटने वाली तो पाई का मान नहीं रखिए। पाई गुणे आर का मान हमको देखिए तीन दिया, तीन का वर्ग हो जाएगा नौ और गुणे छः, छः नवा में चौवन, चौवन पाई घन सेंटीमीटर देखिए हमको यहाँ पर आंसर दिया है। तो ये भी क्वेश्चन हमारा हो गया। अब देखिए आगे हमारा फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन हमारा है, इसमें क्या है, एक बेलनाकार बर्तन की त्रिज्या आर, ऊंचाई पाँच आर, उसका वक्र पृष्ठ होगा। अब देखिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये किसी एग्जाम में पूछा जा सकता है। ठीक है, अब देखिए इसमें क्या है, हमको दिया है कि बेलन का आय वक्र पृष्ठ निकालना है, तो वक्र पृष्ठ का सूत्र होता है two pi two pi R H होता है। अब देखिए हमको क्या है, दो गुणे पाई गुणे आर का जगह आर दिया है, ऊंचाई की जगह हमको दिया है पाँच आर, तो पाँच दूनी दस, दस पाई आर स्क्वायर हमको जहाँ आंसर दिया होगा दस पाई आर स्क्वायर, ये हमको जहाँ आंसर दिया होगा वही हमारा आंसर हो जाएगा। अब देखिए हमको कहाँ दिया है दस पाई आर स्क्वायर, तो पहला ऑप्शन देखेंगे तो पहले ऑप्शन हमको दिया है दस पाई आर स्क्वायर, ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो ये जो पंद्रह क्वेश्चन हमने करवाए हैं आपको दोस्तों, पंद्रह क्वेश्चन अभी हमने करवाए हैं, इसको आप लोग क्या करिएगा, एक एक क्वेश्चन को, एक एक क्वेश्चन को आप लोग जैसे हम बताते हैं, पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं, पहले क्वेश्चन आता है तो क्वेश्चन को आप लोग देखिए, देखने से पहले आप उसको हमारे बताने से पहले उस वीडियो को पॉज करिए, वहाँ पर रोकिए, ठीक है। रोकने के बाद क्या करिए, आप उसको क्वेश्चन को अपने से सॉल्व करिए। अगर नहीं आ रहा हो तो इसके बाद फिर वीडियो देखेंगे तो आपको ज़्यादा समझ में आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ऐसा आप करेंगे तो आपका जो है मैथ जो है काफ़ी धीरे धीरे अच्छे होते होते बढ़िया हो जाएगा। दोस्तों मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।